जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप बहुत अच्छे से होंगे और आप अपनी तैयारी बहुत ज़बरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। 2022 में अगर आप फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की जॉब पाने से चूक गए हैं तो 2024 में आपको इसका बहुत बड़ा फ़ायदा मिल सकता है। अगर आपने पहले इसका एक्सपीरियंस ले लिया है तो, या अगर आपने अभी तक कोई फॉर्म भी नहीं डाला है एफसीआई का और चाहते हैं एफसीआई की जॉब करना, और कैसी नौकरी है, कितनी सैलरी है, सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा ताकि आने वाली जो भर्ती है उसकी भी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाए और पूरी डिटेल मैं आपको आज लिखकर समझाने वाला हूं कि कैसे एफसीआई काम करता है उसकी। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, कतई इसको स्किप मत करिएगा, एंड तक जाइएगा और आज आप जान जाएंगे कि एफसीआई है क्या। ठीक है, सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि एफसीआई की जो 2024 की जो वैकेंसीज हैं वो कब तक आने वाली हैं। देखिए, इसका, इसकी डिटेल आपकी स्क्रीन पर चल रही है, आप ये स्क्रीन पर देख लीजिए। इसका मैं वीडियो बहुत, अ, डिटेल के साथ बोर्ड पर ही बनाऊंगा। फिलहाल मैं चूंकि मुझे बहुत ज़्यादा आपको समझाना था तो कॉपी का यूज़ किया है मैंने, बोर्ड में बहुत सारी चीज़ें आ ना पाती, छोटा पड़ जाता, इसलिए बाकी डिटेल मैं आपको बोर्ड के थ्रू समझाने की पूरी कोशिश करूंगा। ठीक है कि, अ, कब आ रही है, उम्मीद है इसके फॉर्म आपको देखने को मिल जाएंगे ज-, फरवरी के आसपास। ठीक है, फरवरी के आसपास के फॉर्म देखने को मिल जाएंगे, लेकिन कुछ सूत्रों का कहना है कि 2023 के एंड में भी आ सकती है, तो इसलिए मैंने 2023-24 लिखा। अगर एंड में नहीं आई तो ये 24 में आपको 100% देखने को मिलने वाली है। ये बात कर लेते हैं जल्दी से भारतीय खाद्य निगम नई भर्ती, जिसे इंग्लिश में फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया भी कहते हैं। अगर हम बात करें एफसीआई का फुल फॉर्म क्या है, एफसीआई क्या है, एफसीआई का मुख्यालय, एफसीआई का उद्देश्य, एफसीआई की स्थापना, ये सारी चीज़ें आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखिए इसमें इंटरव्यू भी एक सेक्शन होता है, आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है। ठीक है, अगर हम एफसीआई की बात करें तो एफसीआई का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। इसकी जो स्थापना हुई है वो हुई है 14 जनवरी 1965 को। ठीक है, 14 जनवरी 1965 को इसकी स्थापना हुई है। इसका हेड ऑफिस है न्यू दिल्ली में, जिसको इसका पहला ऑफिस था तंजौर में, फिर मद्रास में बना, उसके बाद अब हेड ऑफिस इसका न्यू दिल्ली में है। ठीक है साथियों, अब आगे की हम बात करते हैं एफसीआई काम कैसे करता है। देखिए, एफसीआई एक संवैधानिक संस्था है जिसे 1965 में स्थापित किया गया था। इसको बनाने का मुख्य उद्देश्य ये था कि जो खाद्यान्न हमारी चीज़ें हैं उनको स्टोर कर कर पीपल ऑफ इंडिया तक उसको जो है पहुंचाया किसी तरह जाए। अगर कोई प्रॉब्लम आ जाए तो गवर्नमेंट उसका यूज़ कर कर पीपल ऑफ इंडिया के लिए, वेलफेयर के लिए काम इसमें कर सके। ठीक है, तो ये FCI आप समझ गए यहाँ पर। अब आइए हम लोग बात करते हैं यहाँ पर पोस्ट की क्वालिफिकेशन की। सब कुछ इसमें देखिए आप बात करने वाले हैं, कहीं भी मत जाइएगा, हर एक चीज़ की छोटी बड़ी डिटेल सब आपको यहाँ पर मिलने वाली है। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं। अब आप पोस्ट सबसे पहले मैं आपको समझाने वाला हूँ कि FCI में जो पोस्ट निकलती हैं वो पोस्ट कौन-कौन सी हैं और उसके लिए आपको क्या क्वालिफिकेशन चाहिए होगी कि आप इस FCI की पोस्ट को फिल कर पाएँ। देखिए सबसे पहले तो अगर मान लीजिए हम, अ, अगर आप जूनियर इंजीनियर की फॉर्म, अ, भरना चाहते हैं, उसकी पोस्ट को लेना चाहते हैं, तो आपके अंदर कौन सी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो आप अपने स्क्रीन पर सामने देख पा रहे हैं। ठीक है, कि क्या देख पा रहे हैं आप कि स्क्रीन पर साफ-साफ दिख रहा है आपको कि भाई अगर आप जूनियर इंजीनियर के फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप ना ग्रेजुएट होने चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में, या तो इलेक्ट्रिक इंजीनियर में, या मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, या डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग का, या इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग का, या मैकेनिकल इंजीनियरिंग का, जिसमें 1 ईयर का रिलेवेंट एक्सपीरियंस भी होना चाहिए जूनियर इंजीनियरिंग के लिए। ठीक है, समझ में आ गई बात? ठीक, मतलब अगर आपके पास डिग्री है देन ओके, अगर आपके पास डिप्लोमा है तो 1 साल का एक्सपीरियंस भी आपको मांगा जाएगा। ठीक, बात करें अगर यहाँ पर हम मैनेजर की, अ, पोस्ट की, वो भी डी पोर्ट में, तो ग्रेजुएट डिग्री चाहिए होगी आपको, जिसके लिए आपको 60% मार्क्स चाहिए होंगे जनरल कैटेगरी के लिए। लेकिन अगर आप O B C S C S T से आते हैं, रिजर्व कैटेगरी से आते हैं, तो आपको 55% की डिमांड की जाएगी। ठीक है, या आपके पास सी ए का डिग्री हो, आई सी डब्ल्यू ए का कोर्स किया हो आपने, सी एस किया हो, तो भी आप इसकी पोस्ट को भर पाइएगा। अब हम बात करेंगे मैनेजर अकाउंट्स की, तो कौन सी क्वालिफिकेशन चाहिए? तो क्वालिफिकेशन चाहिए आप सी ए किए हों, आई सी डब्ल्यू ए से सी एस किए हों, या बी कॉम आपने किया हो, या पी जी किया हो, एम मतलब पोस्ट ग्रेजुएट किया हो आपने एम बी ए के थ्रू, और या तो डिप्लोमा आपके पास हो 3 साल का U G C A I C T E के नाम से। ठीक है, तो ये कोर्सेज अगर आपने किए हों तो आइए बाकी FCI पोस्ट की भी हम लोग यहाँ पर अब बात कर लेते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर भी हम लोग बात कर लेते हैं। अगर बात करें FCI की और कुछ पोस्ट की, तो देखिए जैसे इसमें पोस्ट निकलती है एक मैनेजर की और हिंदी से रिलेटेड है ना, तो उसके लिए पोस्ट क्या चाहिए, आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए विद हिंदी और English at the degree level पर, मतलब आपके पास डिग्री लेवल पर हिंदी और इंग्लिश का यहाँ पर आपसे डिमांड आपसे की गई है। ठीक है, आइए अब आप आगे बात कर लेते हैं। अगर आप स्टेनोग्राफर के लिए जाते हैं, स्टेनो ग्रेड 2 के लिए, तो आपके पास डिग्री चाहिए होगी, ग्रेजुएशन चाहिए होगा आपसे, और आपसे एक मांगा जाएगा ओ लेवल का, ओ लेवल की डिग्री मांगी जाएगी, या तो आपके पास डिग्री कंप्यूटर साइंस में हो और आपको टाइपिंग भी आती हो, 40 वर्ड पर मिनट, 40 वर्ड पर मिनट आपकी जो है टाइपिंग स्पीड होगी। और शॉर्ट हैंड जो स्पीड मांगी गई है आपसे वो है 80 वर्ड पर मिनट। शॉर्ट हैंड समझते होंगे ना, अगर जो लोग स्टेनो के लिए जा रहे हैं वो समझते होंगे, शॉर्टकट एक लैंग्वेज होती है उसको हम लोग शॉर्ट हैंड कहते हैं। अब हम बात करने वाले हैं असिस्टेंट ग्रेड थ्री के हिंदी से संबंधित, ठीक है। अगर आप ए जी थ्री हिंदी के थ्री जाना चाहते हैं तो आपके पास डिग्री होनी चाहिए हिंदी के लिए, मेन सब्जेक्ट हो आपका, और आपकी प्रोफिशिएंसी जो है वो हो ट्रांसलेशन में, कि आप हिंदी से इंग्लिश चीज़ें ट्रांसलेट कर ले जाएँ या इंग्लिश से हिंदी चीज़ें भी आप इजीली ट्रांस कर ले जाएँ, और एक साल का एक्सपीरियंस भी आपको चाहिए इसी कोर्स में, मतलब जो ट्रांसलेशन में हो। तो आइए हम बात कर लेते हैं टाइपिस्ट चाहिए होगा एक हिंदी पोस्ट के लिए, जिसके लिए क्वालिफिकेशन मांगी गई है, जो टाइपिस्ट है हिंदी के लिए उसके लिए क्वालिफिकेशन देखिए क्या मांगी गई है। अगर कहीं कोई प्रॉब्लम आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा, है ना। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि हर एक चीज़ आपको ईजिली अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। इसीलिए मैंने सारी चीज़ें लिख रखी थी। थोड़ा सा वीडियो लंबा होगा, लेकिन इतना वादा है आपसे कि आज के बाद दोबारा कभी कोई वीडियो आपको देखना नहीं पड़ेगा। अगर हम बात करें एजी टाइपिस्ट हिंदी के लिए तो उसमें ग्रेजुएशन चाहिए नॉर्मली, और थर्टी वर्ड पर मिनट आपकी टाइपिंग स्पीड चाहिए हिंदी में। जो असिस्टेंट ग्रेड थ्री का हिंदी और टाइपिस्ट हिंदी में फ़र्क क्या है कि यहाँ पर स्टेनो के लिए आपसे मांगी गई है क्या, वो मांगी गई है एट्टी वर्ड पर मिनट की स्पीड, शॉर्ट हैंड की वाली, है ना। और टाइपिस्ट में चूँकि शॉर्ट हैंड नहीं है इसलिए स्पीड इसमें नहीं मांगी गई, मैं टाइपिस्ट की बात कर रहा था, ठीक है। आइए अब हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर ए जी थ्री की, जनरल की, ठीक है। ए जी थ्री जनरल की अब हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं। देखिए अगर ए जी थ्री जनरल की अब हम बात करें तो इसमें क्या चाहिए, ग्रेजुएशन चाहिए, किसी भी स्ट्रीम से आपने ग्रेजुएशन किया हो चल जाएगा, और या डीपोर्ट में आप फॉर्म भरना चाहते हैं जिसको कहते हैं तो भी आपकी बात बन जाएगी। लेकिन मैंने आपको यहाँ पर एक अभी लेफ्ट में समझाया था कि आपके पास जनरल कैटेगरी के अगर आप हैं तो सिक्सटी परसेंट आपके जो है वो मार्क्स होने चाहिए, बाकी अगर किसी भी कास्ट में आते हैं आप तो आपको फिफ्टी फाइव परसेंट चाहिए होगा, ठीक है। आइए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर ए जी अकाउंट्स के बारे में, क्वालिफिकेशन कौन सी चाहिए होगी। आपसे बीकॉम की नीड होगी और किसी भी यूनिवर्सिटी से आपने बीकॉम किया हो काम चल जाएगा। अगर आप टेक्नीशियंस ए जी थ्री के लिए जाना चाहते हैं तो आपको ये सारी डिग्रीज आपके पास, डिप्लोमास आपके पास होने चाहिए। इसमें से कुछ भी, जैसे कि बीएससी किया हो आपने एक एग्रीकल्चर में, बायोबॉटनी में, जूलॉजी में, बायोटेक्नोलॉजी में, बायोकेमिस्ट्री में, फूड साइंस में, माइक्रोबायोलॉजी में, अकाउंट एज एग्रीकल्चर आपने इंजीनियरिंग की हो फूड साइंस से या टेक्निकल से भी तो भी आ, काम आपका बन जाएगा, या तो आपने बायोटेक किया हो किससे, ए आई सी टी ई से, और एक साल का आपका बेहतर या कोई कंप्यूटर का बेहतर नॉलेज हो तो भी आपके यहाँ पर बात बन जाएगी। अगर आप सिविल इंजीनियरिंग के लिए जाना चाहते हैं तो आपके पास डिग्री होनी चाहिए किसकी, सिविल इंजीनियरिंग की, या तो आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में, वो भी एक साल का आपने यहाँ पर एक्सपीरियंस दिखाना है कि मुझे एक साल का एक्सपीरियंस है, ठीक है। उम्मीद है इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई होगी। अगर फिर भी आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। आइए बस अब आगे की जल्दी से हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए हर एक चीज़, ठीक है। चलिए आइए देखिए, अब हम बात करने वाले हैं एफ सी आई के एज लिमिट की। देखिए जनरल जो लिमिट है वो है 18 साल से 28 साल, ये जनरल कैटेगरी के लिए है। और रिजर्वेशन अगर इसमें ले लिया जाए तो तीन साल ओबीसी के लिए और पाँच साल एस सी एस टी के लिए। बाकी अलग-अलग रिजर्वेशंस भी हैं जो जैसा है, जैसे कि कोई आ, मतलब फिजिकल हैंडीकैप्ड है तो उसका रिजर्वेशन अलग है, वो सारी डिटेल भी मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। आइए अब जानते हैं जल्दी पोस्ट वाइज जो है आपकी एज क्या रखी गई है। देखिए अगर आप civil engineering, electric engineering, mechanical engineering के लिए जा रहे हैं तो आपकी मैक्सिमम जो एज है वो 28 साल रखी गई है। और अगर आप स्टेनो ग्रेड टू के लिए जा रहे हैं तो आपकी मैक्सिमम एज जो रखी गई है वो 25 साल, 25 ईयर्स रखी गई है। और ए जी टू हिंदी के लिए जा रहे हैं तो आपकी 28 साल मैक्सिमम एज होगी, होनी चाहिए। और टाइपिस्ट अगर आप जा रहे हैं हिंदी के लिए तो मैक्सिमम 25 है। और ए जी थ्री के लिए आप जा रहे हैं, थर्ड के लिए जा रहे हैं तो जनरल हो, अकाउंट्स जिसमें पोस्ट आती हैं, टेक्नीशियंस आती हैं, डिपोट आता है, उसके 27 साल चाहिए। देखिए ये मैक्सिमम मैंने लिखी है विदाउट रिजर्वेशन। अगर आप रिजर्व कैटेगरीज में आते हैं तो आपकी जो मैक्सिमम एज होगी वो तीन साल और पाँच साल बढ़ जाएगी। एस सी एस टी के लिए पाँच साल और ओ बी सी के लिए तीन साल यहाँ पर एज आपकी एक्सटेंड कर जाएगी। अब हम आगे बात करते हैं यहाँ पर दूसरी चीज़ की। अब देखिए हम लोग यहाँ बात करने वाले हैं FCI recruitment की जो पैटर्न है एग्जाम का, वो कैसे भाई काम करता है, यहाँ पर क्या-क्या उनको नीड होती है उसको भी आइए हम लोग समझ लेते हैं। देखिए समझे तो जैसे यहाँ पेपर वन और पेपर टू का जो है जिक्र किया गया है, आप समझ रहे होंगे यहाँ पर पेपर वन और पेपर टू का, ठीक है। तो पेपर वन में पेपर टू में क्या-क्या पूछा जाएगा ज़रा देखिए। रिटन एग्जाम आपसे पूछा जाएगा, उसमें आपसे पेपर वन लिया जाएगा जिसमें से आपके 200 क्वेश्चंस होंगे 200 नंबरों के, ठीक है। और इसमें आपसे रीजनिंग पूछी जाएगी और मैथ्स पूछी जाएगी, जीए पूछी जाएगी, इंग्लिश पूछी जाएगी। इसमें से जीए के जो क्वेश्चन, रीजनिंग के जो क्वेश्चन होंगे 50 क्वेश्चन होंगे 50 नंबरों के, और मैथ्स के क्वेश्चन 50, 50 नंबरों के, और जीए पूछी जाएगी 50, 50 नंबरों के, इंग्लिश पूछी जाएगी 50, वो भी 50 नंबरों के। इस तरह आपके 200 क्वेश्चन हो जाएंगे 200 नंबरों के, ठीक है। अब आइए पेपर टू की बात कर लेते हैं। जब हम पेपर टू की यहाँ पर बात करते हैं तो देखिए ज़रा, पेपर टू को आपको फेस करना पड़ेगा यहाँ पर। और पेपर टू में आपसे क्या पूछा जा रहा है, क्वांटिटेटिव मैथ्स पूछी जा रही है, पचास क्वेश्चंस होंगे। इंग्लिश और कॉम्प्रहेंशन पूछा जाएगा आपसे, सौ नंबर, सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे। इस तरह टोटल क्वेश्चंस हो गए आपके डेढ़ सौ और नंबर होंगे पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो मैथ्स के, उनको उनसे मिलेगा आपको सौ नंबर। जो सौ क्वेश्चन मैं इंग्लिश के पूछे जाएंगे उससे मिलेगा भी आपको सौ नंबर। इस तरह टोटल दो सौ नंबर हो गए और यहाँ पर एक सौ पचास क्वेश्चन हो गए, चूँकि मैथ्स के पचास से दो सौ मिल रहे हैं आपको, सौ मिल रहे हैं, ठीक है, समझ में आ गई। अब भाई सिलेक्शन प्रोसेस देख लेते हैं, भाई सिलेक्शन कैसे होगा। सिलेक्शन फेस करना है अगर आपको, सिलेक्शन पाना है अगर आपको, तो इस प्रोसेस से होकर जाना होगा। सबसे पहले रिटन एग्जाम होगा, पेपर वन का, पेपर टू का, जैसे अभी मैंने आपको बताया। उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। रिक्वायर्ड कैंडिडेट्स जो लोग फॉर्म जिस तरह डाले हुए हैं ना, जैसे टाइपिस्ट वाला वाला होगा ना, तो उसमें आपका स्किल टेस्ट होगा, टाइपिंग का होगा, शॉर्ट हैंड का होगा। उसके बाद इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू में सिलेक्टिव बच्चे जो होंगे उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाएगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपका मेडिकल होगा और उस तरह आपका सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है, किसी भी जॉब में जो आप सेलेक्ट होते हैं तो आपकी सैलरी कितनी होती है ना, तो भाई सैलरी देख लेते हैं। सैलरी आपकी होगी छत्तीस हज़ार छः सौ से लेकर एक लाख तीन हज़ार चार सौ तक, ठीक है। सैलरी बनती है इन हैंड, आप समझ सकते हैं करीब आपकी पचास हज़ार के आसपास सैलरी यहाँ पर बनेगी जाकर, ठीक है। अब आइए हम बात कर लेते हैं जाकर एप्लीकेशन फ़ीस की। तो अगर आप जनरल में आते हैं, ओबीसी में आते हैं, ई डब्ल्यू एस में आते हैं, तो आपकी जो सेल फ़ीस होगी वो पाँच सौ रुपये होगी। और आप रिजर्व कैंडिडेट्स हैं तो आपकी फ़ीस यहाँ पर ज़ीरो रुपये होगी, सिंपल, ठीक है। तो उम्मीद है ये आपको बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई है प्यारे साथियों, तो वीडियो कैसा लगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा, अपनी अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। और अपने दोस्तों को इसको शेयर ज़रूर करिए ताकि जो है सभी बच्चों को ये पूरी जानकारी एक साथ मिल जाए। Thank you so much.